हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Line Out और Pre Out के बारे में बताने वाले हैं कि जैसे आहूजा का Amplifier होता है, उसके बैक साइड में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिया गया रहता है, जिसमें दो ऑप्शन आपको ऐसा देखने को मिलता है, वहाँ पे आपको Line Out और Pre Out का ऑप्शन ज़रूर रहता है, चाहे वो जैक कोई सा भी हो, वो आखिर किस लिए होता है और वो किस प्रकार से हम किसी भी Amplifier से निकाल सकते हैं, वही मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो लंबा भी हो सकता है, अगर इस टॉपिक में आप रुचि रखते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि Line Out और Pre Out में क्या अंतर होता है और हम इसको कहाँ पे किस प्रकार से यूज कर सकते हैं और हम इसको किसी भी Amplifier से किस प्रकार से ये ऑप्शन हम निकाल सकते हैं। जैसे ये हमारा चौवालीस चालीस का Amplifier है, तो प्री एम्प जो हम बोल सकते हैं, जैसे बेस ट्रेबल का जो ये सर्किट हो गया है, जैसे कि यहाँ पे एक अलग से बेस ट्रेबल का ये सर्किट है, इसको आप प्री एम्प बोल सकते हो, ठीक है। और ये मेरे पास Amplifier है, ये सिर्फ Amplifier है, इसमें कोई प्री एम्प नहीं दिया गया है। आपको अलग से इसमें प्री एम्प लगाकर इसमें बेस ट्रेबल यूज कर सकते हो। काफ़ी तरह के प्री एम्प आते हैं, ठीक है, जैसे कि लो पास फिल्टर भी हो गया, उसको भी प्री एम्प आप बोल सकते हो। तो यहाँ पे ये बोर्ड है, इसमें जो है इनबिल्ट प्री एम्प मिलता है, तो इसमें Amplifier प्लस प्री एम्प यहाँ पे इनबिल्ड है, तो ये पूरा कंप्लीट हो जाता है। लेकिन आपको क्या है कि मार्केट में अलग से भी सिर्फ प्री एम्प मिलेगा और यहाँ पे Amplifier अलग से भी मिलेगा। तो प्री एम्प अलग होने से ये फायदा है दोस्तों कि आप इस प्री एम्प को किसी भी Amplifier के साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि ये जो प्री एम्प है और ये Line Out है, किसी भी Amplifier में किस प्रकार से ऑप्शन दिया गया रहता है और किस प्रकार से हम Amplifier में निकालेंगे। तो एग्जाम्पल में हम चौवालीस चालीस को अगर मान के चले तो जैसे कि Line Out हो गया, ठीक है, तो किसी भी Amplifier में पैनल जरूर होता है, चाहे ये नहीं होता है तो ऑडियो इनपुट का जो ऑप्शन होता है, जैसे यहाँ पे ऑक्स का ये ऑप्शन है, वो जरूर होता है, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम थोड़ा स्टार्टिंग करते हैं कि ये आगे इसका कनेक्शन किस प्रकार से होता है Line Out का और Pre Out का, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हम एक Amplifier ले लेते हैं, एक Amplifier का बोर्ड बना लेते हैं। ये एक Amplifier हम इसको मान लेते हैं और ये हमारा ऑडियो रिसीवर है, ठीक है। तो ये भी लगा होता है। तो यहाँ से क्या करेगा, ये Line Out करेगा यहाँ से, जो कि हम इसमें ऑडियो इनपुट देते हैं किसी भी Amplifier में, तो यहाँ से आउटपुट करेगा और इसमें इनपुट हो जाएगा।
ये जो हमारा पैनल है, इसको हम बीटी पैनल यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक, ये बीटी पैनल है। तो यहाँ से आउटपुट करता है और Amplifier में इनपुट करता है, ठीक है। तो ये जो इनपुट करता है तो इसके बीच में आप पोटेंशियोमीटर भी लगा होता है और नहीं भी लगा होता है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल में आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट इसमें जो है इनपुट कर दिया। तो ये वाला क्या है कि इसमें इनपुट हो जाता है, लेकिन यहाँ पे किसी भी प्रकार का इसमें प्री एम्प नहीं लगा है, ये डायरेक्ट जो है इससे इसमें इनपुट हो जाता है। जैसे कि ये मेरा Amplifier है और ये मेरा पैनल है, तो डायरेक्ट यहाँ पे इनपुट हो जाता है। तो इसमें किसी भी प्रकार का प्री एम्प यूज नहीं किया गया है। लेकिन अगर यहीं पे हम देखें, जैसे ये हमारा Amplifier है, तो इसमें क्या है कि एम्प के साथ जो है ऑलरेडी यहाँ पे प्री एम्प लगा होता है, फिर भी हम यहाँ पे एम्प, ये जो है ये हमारा कोई सा भी Amplifier हो गया। उसके बाद ये जो प्री एम्प है इसको हम यहाँ पे लगाते हैं, ये हो गया, इसको प्री एम्प कर देते हैं, ये प्री एम्प हो गया। उसके बाद यहाँ पे बीटी पैनल हम लगा लेते हैं, या यहाँ पे आप ब्लूटूथ मॉड्यूल भी लगा सकते हो, या आप मोबाइल से भी इनपुट दे सकते हो, ठीक है। ये बीटी पैनल हो गया। तो इसमें क्या है कि ब्लूटूथ पैनल से हम प्री एम्प में देंगे, यहाँ से प्री एम्प में देंगे, यहाँ से आउटपुट आउटपुट करेगा, यहाँ पे इनपुट हो जाएगा। फिर यहाँ पे प्री एम्प तैयार करेगा और यहाँ पे Amplifier में हमारा ये इनपुट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है इसका कनेक्शन होगा। जैसे कि यहाँ पे शुरू में आपने देखा कि सिर्फ पैनल और Amplifier के बीच में यहाँ पे इस प्रकार से इसका कनेक्शन था, लेकिन अब क्या है कि इसमें प्री एम्प अगर हम ऐड कर देते हैं तो इस प्रकार से ये हमारा इसमें कनेक्शन हो जाता है। जैसे कि अगर यहाँ से लाइन आउटपुट करेगा, यहाँ से ऑडियो आउटपुट करेगा तो इसमें इनपुट होगा, और यहाँ से आउटपुट करेगा तो इस Amplifier में इनपुट होगा। तो इस प्रकार से इसका कनेक्शन होता है। अब हम क्या करेंगे कि Line Out और Pre Out इसको हम किस प्रकार से ऑप्शन में हम निकाल सकते हैं। तो एग्जाम्पल में हम दूसरा पेज ले लेते हैं। तो यहाँ पे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि Line Out कहाँ से निकालेंगे, Line Out कहाँ से निकालेंगे और ये ऑप्शन किस चीज में हम यूज कर सकते हैं। तो नॉर्मली जो हमारा ये पैनल होता है, यहाँ से जो आउटपुट होता है, जैसे कि लेफ्ट राइट और ग्राउंड आउटपुट होता है यहाँ से, तो लेफ्ट राइट आउटपुट यहाँ पे आउटपुट होता है वही Line Out होता है। तो जैसे कि आप जो Amplifier में इनपुट देते हो तो ये जो Line आउटपुट का जो ऑप्शन है, आप डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हो और किसी भी Amplifier में जो आउटपुट का ऑप्शन होता है, यहीं से दिया जाता है। चाहे आप इसके बीच में जो है आप पोटेंशियोमीटर भी लगा सकते हो, लेकिन ये डायरेक्ट जो है आउटपुट किया गया रहता है। मैं आगे आपको Amplifier में भी निकाल कर दिखाऊँगा। यहाँ पे मैं आपको थ्योरी के ज़रिए समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है? तो ये Line Out है। तो Line Out से ये ऑप्शन है कि जब भी आप Line आउटपुट यहाँ से कर लेते हो तो किसी अदर Amplifier में जो है इनपुट के सहायता से आप उसमें सिग्नल भेज के ऑडियो सुन सकते हो। इसका यही फ़ंक्शन है। और यहाँ पे जो प्री एम्प की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या है कि Line Out जो हमारा होगा तो किसी भी Amplifier में हम इनपुट जो देंगे यहाँ पे, जैसे Line Out यहाँ से होगा और इनपुट जो देंगे तो इसमें किसी भी प्रकार का बेस टेबल जो है काम नहीं करेगा, क्योंकि ये नॉर्मली हमारा यहाँ से आउट कर रहा है और ये डायरेक्ट जो हम किसी भी Amplifier में दे रहे हैं तो वहाँ पे नॉर्मली इनपुट हो रहा है। वही अगर प्री एम्प अगर इसमें इनपुट देंगे तो जो हमारा बेस टेबल लगा हुआ है वो यहाँ से प्री एम्प होके उस ऑडियो Amplifier में जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा प्री एम्प आउटपुट होता है, तो यहाँ पे हम मान के चले कि अगर हमको यहाँ से जो है Line आउटपुट निकालना है तो नॉर्मली जो हमारा पैनल होता है तो यहाँ से जैसे कि ये हमारा बीटी पैनल हो गया, तो यहाँ से तीन ऑप्शन आउटपुट होता है, एल, आर और ये जी। तो लेफ़्ट, राइट और ग्राउंड आउटपुट होता है, तो दो चैनल होता है। तो यहाँ पे क्या है कि Line Out यहीं से आप ले सकते हो, अगर अदर जगह पे देना है तो ये दो आपका हो गया एल और आर, ठीक है। ये आर सी एस सॉकेट आप इसको मान के चले, और यहाँ से ये दो ऑप्शन जो है आपका उठ के चला जाएगा इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में, जहाँ पे यहाँ पे जहाँ पे इसका ये कनेक्शन जो होता है आउटपुट का, यही ऑप्शन आपका Amplifier में भी गया होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये Amplifier है और यहाँ पे इसको मैंने लगा दिया, तो ये भी इसमें जाएगा, लेकिन Line Out का जो हम ऑप्शन निकालेंगे यहाँ से इस प्रकार से निकालेंगे। मैं आगे आपको Amplifier में भी निकाल कर दिखाऊँगा, यहाँ पे मैं आपको सिर्फ थ्योरी के जरिए समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो Line Out को जो आपको निकालना है तो ये डायरेक्ट आपको जो है बीटी पैनल का जो यहाँ ऑडियो आउटपुट होता है वहाँ से, वहाँ पे दोनों चैनल को उठा के यहाँ पे आरसीए सॉकेट जो दो पीस लगा होगा उसमें आपको दे देना है। अगर वही यहाँ पे Pre Out जो हमारा होता है तो Pre Out किस प्रकार से निकालते हैं, तो यहाँ पे मान के चलिए दो आरसीए सॉकेट लगा हुआ है, एक एल है और एक आर है। तो यहाँ पे क्या है कि जो Pre Out होगा, जैसे कि यहाँ पे एक Amplifier है और इसमें क्या है कि ये मेन हमारा पोटेंशियोमीटर है और इसमें भी प्री एम्प लगा हुआ है जो कि एल एम तीन सौ चौबीस आई सी लगा हुआ है। तो यहाँ पे क्या है कि इस पोटेंशियोमीटर में जो आप पहला नंबर पिन देख सकते हो, व्हाइट कलर और येलो कलर, ये दोनों क्या है कि Pre Out यहाँ से कर रहा है। जैसे कि नॉर्मली जो हमारा पैनल का जो ये सॉकेट है, ये वाला अगर इसमें लगता है तो यहाँ से नॉर्मली ये आपका जो है यहाँ पे इनपुट होगा, ठीक, ये देख सकते हो ये लाइन, ठीक है, आर एल, ये जो लाइन इनपुट है मैंने आपको दिखाया था कि डायरेक्ट आप यहाँ से Line Out निकाल सकते हो, जिससे आप क्या है कि इस ऑप्शन को यूज करके दूसरे Amplifier में ऑडियो इनपुट दे सकते हो। और प्री एम्प के लिए क्या है कि यहाँ पे जो लाइन इनपुट करता है एक ब्लूटूथ की ब्लूटूथ पैनल से, तो यहाँ पे कुछ सर्किट बने हैं तो प्री एम्प का बेस ट्रेबल है, लो पास फिल्टर भी हो सकता है, तो यहाँ पे आउटपुट करता है जो कि यहाँ पे है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आउटपुट करता है। तो आउटपुट जो करेगा तो सबसे पहले पोटेंशियोमीटर इसमें लगा होगा, तो वो जो प्री एम्प आउटपुट करता है इस पोटेंशियोमीटर के ये पहला नंबर पिन डुअल चैनल है, इसके वजह से आगे और पीछे जो येलो कलर है और ये व्हाइट कलर है, ये दोनों हमारे left right pre amp input है। तो यहाँ पे इनपुट है और आउटपुट हमारा बीच वाला हो जाता है। तो आप प्री एम्प दो तरीका से ले सकते हो, आप चाहे तो जो Amplifier है उसी से कंट्रोल कर सकते हो, चाहे अलग से इसका पोटेंशियोमीटर लगा के कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ जो पोटेंशियोमीटर है, तो पोटेंशियोमीटर का जो छः पिन होता है यहाँ पे, ठीक है, तो ये तो हमारा ग्राउंड होता है, ये बीच वाला पिन हमारा आउटपुट होता है, चाहे आप इसमें प्री एम्प दो या लाइन इनपुट दो, इसमें जिस प्रकार का आप इनपुट दोगे उसी प्रकार का आउटपुट करेगा। और यहाँ पे जो ये पिन है हमारा इन का है, चाहे आप इसमें नॉर्मली लाइन इनपुट दो यहाँ से ऑडियो पैनल से या प्री इनपुट दो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो हमारा यहाँ पे तो मैंने लाइन इन दे दिया इस, इस सॉकेट के सहायता से, और यहाँ पे क्या है कि इनपुट इसमें जाएगा और ये प्री एम्प करके यहाँ पे आउटपुट करेगा, ठीक, दो चैनल, ठीक, जैसे दो चैनल इनपुट किया यहाँ पे प्री एम्प करेगा, यहाँ पे दो चैनल आउटपुट करेगा, तो वही प्री एम्प जो है हमारा यहाँ पे इन हो जाता है, यहाँ पे इन हो जाता है। ये लेफ्ट चैनल ले लेते हैं और ये आर चैनल ले लेते हैं। तो यहाँ पे दो चैनल इनपुट होता है जो कि प्री होता है, और ये आउट होता है जो कि हमारा Amplifier में जाता है, जो कि दो नंबर पिन जो हमारा होता है ऑडियो इनपुट का यहाँ पे आता है, ठीक है। तो आपको क्या है कि अगर Pre Out लेना है तो यहाँ पे क्या है कि आरसीएस सॉकेट आपका जो दो लगा हुआ है तो वहाँ पे आप दो तरीका से कनेक्शन कर सकते हो। अगर इसका पहला नंबर पिन से ही इसका जो है कनेक्शन अगर कर देते हो इस प्रकार से, जैसे यहाँ पे ये राइट हो गया और ये लेफ्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे राइट को लेफ्ट मैंने लगा दिया और लेफ्ट को राइट में लगा दिया, इससे कोई फर्क नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे दो चैनल जो है आपका आउट हो जाएगा, जो कि यहाँ पे प्री होगा। लेकिन यहाँ पे पहला पोटेंशियोमीटर के पिन से लेने से ये होगा कि आप जो है इसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे। अगर इस पिन से लेते हो तो आप इसी पोटेंशियोमीटर से कंट्रोल कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा Line Out और ये हो गया हमारा Pre amp out. ठीक, अब समझते हैं कि अगर हम इसको किसी भी Amplifier में देंगे तो क्या इफेक्ट होगा। Line Out को अगर हम किसी Amplifier में इनपुट अगर हम करते हैं तो वो नॉर्मली बिना बेस ट्रेबल का वो हमारा काम करेगा, जो कि नॉर्मली इससे जो निकलता है वो डायरेक्ट आपके Amplifier में इनपुट हो जाएगा। ठीक है, ये जो यहाँ से आप इनपुट देते हो तो अगर प्री एम्प जो यहाँ पे निकला हुआ है, अगर इसको, इस सिग्नल को अगर आप किसी भी Amplifier में देते हो तो जो हमारा बेस ट्रेबल है या लो पास फिल्टर है, जिस प्रकार का वहाँ प्री एम्प लगा हुआ है वही प्री एम्प यहाँ से आपका आउटपुट करेगा। तो यहाँ पे यही जो प्रक्रिया है आपके Amplifier में रहता है। तो जो नॉर्मली हमारा Line Out होता है वो हमारा पैनल से आता है, चाहे वो आपका पोटेंशियोमीटर से होकर आया हो या डायरेक्ट इसके सॉकेट से आया है। ये इस प्रकार से Line आउटपुट होगा। तो आप इस Line आउटपुट को जो किसी भी Amplifier में इनपुट दोगे तो वहां पे आपको बिना बेस और ट्रेबल, चाहे लो पास फिल्टर हो या हाई पास फिल्टर हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका नॉर्मली जो आपका लेफ्ट और राइट चैनल है वो नॉर्मली सिग्नल भेजेगा। और जैसे ही प्री एम्प से अगर आप आउटपुट लेते हो, यहाँ पे यहाँ पे अगर आउटपुट लेते हो तो क्या है कि जिस प्रकार का उसमें प्री एम्प लगा है, जैसे कि ये प्री एम्प है, चाहे आपका कोई सा भी बड़ा Amplifier हो तो उसमें प्री एम्प लगा हो तो ये जो फंक्शन जितना है वो सारा फंक्शन प्री एम्प के जरिए आपका आउटपुट होगा। उसके बाद क्या है कि आप अगर कोई भी नॉन प्री एम्प Amplifier के साथ इसमें अगर इनपुट दे देते हो तो ये वाला सिग्नल जो है आपका जैसे प्री एम्प है तो यहाँ पे काम करने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे ये जो प्री एम्प लगा हुआ है और यहाँ से इसके बीच वाले से अगर इसमें इनपुट देंगे तो वो हमारा बेस ट्रेबल काम करेगा, जिस प्रकार से इस Amplifier में करेगा उसी प्रकार से इसमें भी करेगा। अगर हम डायरेक्ट जो लाइन इनपुट यहाँ पे मैंने दिया है, ये जो सॉकेट लगा हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ से जो डायरेक्ट हम इसमें देंगे, ये जो हमारा ऑडियो इनपुट है ये उठाकर अगर इसमें हम देंगे तो ये बेस ट्रेबल जो इसमें हमारा बना रहा है वो इसमें कभी नहीं बनाएगा, क्योंकि नॉर्मली हमारा इनपुट हो जाता है। लेकिन यही अगर हम ये वाला यहाँ से ऑप्शन उठाकर इसमें देते हैं प्री एम्प वाला, तो जो बेस ट्रेबल हमारा यहाँ पे बना रहा है, ठीक है, जो प्री एम्प है वो हमारा इसमें वर्क करेगा। इसीलिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिया रहता है। तो इसमें मैंने थ्योरी के जरिए मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है। अगर फिर भी आपको समझ में ना आ रहा हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है एक्सप्लेन कर दूंगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।